Hello students, welcome to science explainer channel. और चैप्टर नंबर फाइव में हमारा एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है चुंबकत्व का परमाणवीय मॉडल। तो चुंबकत्व का परमाणुवीय मॉडल क्या बताता है? तो देखिए, चुंबकत्व का जो परमाणुवीय मॉडल है वो हमें ये बताता है कि कोई जो परमाणु है वो किस तरह एक दंड चुंबक की तरह, एक बार मैग्नेट की तरह काम करता है। ये हमारा परमाणविक मॉडल हमें बताता है कि एटम भी एक चुंबक की तरह काम करता है। तो देखो क्या होता है, तो जो नाभिक है, नाभिक के अंदर हमारा धनात्मक आवेश होता है और जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाते रहते हैं। इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर घूमते समय दो तरीके की गतियां करते हैं। एक तो करते हैं कक्षीय गति, इसका मतलब यह है कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर एक वृत्ताकार मार्ग पर चक्कर लगाता है, और दूसरी गति होती है हमारी चक्रण गति, स्पिन मोशन। इसका मतलब यह है कि जो इलेक्ट्रॉन होता है वो एक लट्टू की तरह अपनी अक्ष पर घूमता रहता है। और जो चक्रण गति होती है, चक्रण गति का जो पार्ट होता है चुंबकत्व में वो नब्बे परसेंट होता है और केवल दस परसेंट भाग होता है कक्षीय गति का। इसलिए हम कह सकते हैं जो चुंबक बनती है, परमाणु चुंबकीय गुण देता है, वो केवल अधिकांशतः चक्रण गति के कारण देता है। और इस तरीके से बहुत सारे इलेक्ट्रॉनों के होने के कारण इसमें कई चुंबकीय आघूर्ण काम करते हैं और कुल चुंबकीय आघूर्ण का मान जो होता है अलग-अलग इलेक्ट्रॉनों के चुंबकीय आघूर्णों के सदिश योग के बराबर होता है। इस तरह हमारा जो परमाणु है वो एक दंड चुंबक की तरह बार मैग्नेट के समान व्यवहार करता है। चलो इसका मैं एक्सप्लेनेशन आपको बताता हूँ। तो आपका एक्सप्लेनेशन देखो ये है, सभी तत्व छोटे-छोटे कणों से मिलकर बने हैं जिन्हें परमाणु कहते हैं। प्रत्येक परमाणु के केंद्र पर एक धनावेशित नाभिक होता है जिसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन विभिन्न कक्षाओं में नाभिक का परिक्रमण करते रहते हैं। यह गति इलेक्ट्रॉन की कक्षीय गति या फिर ऑर्बिटल मोशन कहलाती है। कक्षीय गति के साथ-साथ इलेक्ट्रॉन अपनी अक्ष के चारों ओर भी घूर्णन गति करते हैं। इलेक्ट्रॉन की यह गति स्पिन मोशन कहलाती है। और देखो दोनों ही गतियों में, चाहे आप घूर्णन गति देखो चाहे आप स्पिन मोशन देखो, तो जो स्पिन मोशन होता है, स्पिन मोशन का जो भाग होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, नाइन्टी परसेंट के अप्रॉक्सीमेटली। इसका मतलब ये है कि नब्बे प्रतिशत जो चुंबकीय आघूर्ण बनेगा वो केवल स्पिन मोशन के कारण ही बनता है। और आगे देखिए, दोनों गतियों के कारण, मतलब घूर्णन गति के कारण और स्पिन मोशन के कारण, दोनों के कारण चुंबकीय आघूर्ण उत्पन्न होता है, लेकिन इसका अधिकांश भाग चक्रण गति के कारण बनता है, जबकि केवल दस प्रतिशत भाग कक्षीय गति के कारण होता है।
सभी इलेक्ट्रॉनों के चुंबकीय आघूर्णों का सदिश योग परमाणु का नेट चुंबकीय आघूर्ण बनाता है। इस प्रकार परमाणु एक छोटे दंड चुंबक के समान व्यवहार करता है। तो ये है आपका एक्सप्लेनेशन, जिसके थ्रू हम ये बता सकते हैं कि जो परमाणु है हमारा एक दंड चुंबक की तरह बार मैग्नेट के समान हमारा व्यवहार करता है। ये हमारा कैसा व्यवहार करता है? बार मैग्नेट के जैसे ये व्यवहार करता है। जैसे बार मैग्नेट व्यवहार करती है उसी तरीके से ये भी व्यवहार करता है। तो ये था हमारा चुंबकत्व का परमाणुीय मॉडल। आगे मैं मिलूंगा नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.